हाय दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटर, वो भी प्रेशर कुकर में पंद्रह मिनट में। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आलू मटर बनाने के लिए हमको चाहिए आलू, कच्चा आलू जिसको पील करके चॉप कर लीजिए स्क्वायर क्यूब में। इसके साथ चाहिए टमाटर, ये फ्रोज़न मटर है, बाज़ार में आसानी से अवेलेबल है। इसके साथ साथ हमको चाहिए प्याज कटा हुआ। चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं हम आलू मटर की रेसिपी। इसके लिए सबसे पहले कुकर गरम कर लीजिए गैस पे। तेज़ आंच में कुकर गरम कर लीजिए। उसके साथ साथ आप उसमें डाल दीजिए रिफाइंड ऑयल। दो चम्मच आप रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं। ये तेल गरम हो चुका है, जिसमें हम डालेंगे कड़ी पत्ता और हरी मिर्च। अभी आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे कड़ी पत्ता ऐड कर रही हूँ और हरी मिर्च जो मैंने चॉप करके रखा है। जब ये अच्छे से हरी मिर्च थोड़ा सा कलर आ जाए उसको, उसके बाद इसमें डालेंगे हम प्याज। प्याज को थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं आप। इसमें चाहिए तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि प्याज जल्दी से पके तो उसमें आप पहले ही नमक डाल दीजिए। ये कि देखिए मैंने अभी टमाटर ऐड कर दिया है। इसको मैं पाँच मिनट तक भून लूँगी मीडियम आंच पे। जैसे मैंने बोला है दोस्तों, अगर जल्दी प्याज टमा, टमाटर और प्याज जल्दी पकना चाहिए तो उसमें आप पहले ही नमक डाल सकते हैं। इसमें साथ मैं मसाले ऐड कर रही हूँ हल्दी, इसके साथ ये गरम मसाला थोड़ा सा एक चम्मच, ये धनिया पाउडर एक चम्मच, और ये जो मैं अभी डाल रही हूँ ये मैं पाव भाजी मसाला यूज़ कर रही हूँ दोस्तों। आप चाहिए तो चिकन मसाला भी डाल सकते हैं अगर आपको चिकन जैसा फ्लेवर चाहिए होगा तो आलू मटर के लिए। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा दिख रहा है। ये सारे मसाले जो है अच्छे से भून लीजिए आप। मैं यहाँ पे स्वादानुसार नमक ऐड कर दे रही हूँ। जैसे मैंने कहा आप पहले भी नमक डाल सकते हैं, पर मैंने पहले नमक नहीं डाला था, मैं अभी नमक ऐड कर दे रही हूँ इसमें। इसको एक दो मिनट तक आप भून लीजिए ताकि तेल में मसाले अच्छे से फ्लेवर अपना छोड़ दे। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे बहुत खूबसूरत दिख रहा है ये। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ एक टीस्पून दही। दोस्तों दही का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। ये जैसे दम आलू बनते हैं रेस्टोरेंट स्टाइल में वैसा फ्लेवर आएगा। तो मैं थोड़ा सा दही डाल रही हूँ इसमें। आप यहाँ पे मीठा दही यूज़ कर सकते हैं, कड़ी वाला दही मत यूज़ कीजिए, खट्टा नहीं तो आलू मटर हमारे खट्टे लगेंगे टेस्ट में। ये देख सकते हैं आप, ये बहुत ही अच्छा सा दिख रहा है। ये तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है हमारी सब्ज़ी, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे हमारे फ्रोज़न मटर। दोस्तों अगर आपके पास फ्रोज़न मटर नहीं है जो, तो कच्चे मटर जो मिलते हैं बाज़ार में, आप वो लेके फुला सकते हैं रात भर। फिर इसमें मैं ऐड करूँगी आलू। अब इसको अच्छे से मिला लीजिए।
दोस्तों, ये सब्ज़ी जो है रेस्टोरेंट स्टाइल की ही लगेगी, दम आलू जैसी। और अगर कोई मेहमान अचानक से आ जाते हैं तो आप जल्दी से बना के इसको दे सकते हैं। ये देखिए, अब इसको हम सीटी लगाएँगे। अब दो सीटी लगा दीजिए और उसके बाद गैस बंद कर दीजिए। इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ दोस्तों अभी। थोड़ा सा ग्रेवी रहेगा तभी आलू हमारे जल्दी पकेंगे। ये देख सकते हैं मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दे रही हूँ इसमें। अब मैं ढक दे रही हूँ प्रेशर कुकर से। अब दो सीटी लगा दीजिए, उसके बाद आप गैस बंद कर दीजिए। आप देख सकते हैं दो सीटी के बाद सब्ज़ी बहुत खूबसूरत दिख रही है। तो दोस्तों, अगर ये आपको ये मेरी सब्ज़ी अच्छी लगी तो मेरी लाइक चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।